नमस्कार दोस्तों, मैं प्रियंका सिंह। फ्रेंड्स, अभी तक आपने घी राइस नहीं खाया है तो ये रेसिपी ज़रूर देखिएगा और लास्ट तक देखिएगा कि एक एक स्टेप आपका मिस ना हो। अगर ये रेसिपी आप देख लेंगे तो आपको बनाने का ज़रूर मन करेगा कि हाँ भाई हम भी घी राइस बनाएं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। हमने एक बाउल लिया है, बाउल में बासमती चावल लिया है दो कप। दो कप ही हमने चावल लिया है फ्रेंड्स, और इसमें हम पानी ऐड करेंगे। दो कप ही पानी ऐड करेंगे और आधा घंटा के लिए भिगो के रखेंगे बासमती चावल को, ताकि हमारा घी राइस बहुत परफेक्ट बने। चावल को आधा घंटा फुलाने से ये होता है फ्रेंड्स कि हमारा जो पुलाव का जो चावल है ये बहुत खिला खिला बनेगा और चावल एक एक दाना अलग अलग रहेगा। चलिए उससे पहले हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। यहाँ पे हमने काजू लिया है और किशमिश लिया है, दोनों को साथ में हम भून लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे अलग-अलग भी भून सकते हैं। यहाँ पे मैंने दोनों को साथ में ही भून रही हूँ। यहाँ पे देखिए काजू और किशमिश भुना चुका है। इसको क्या करेंगे, एक प्लेट में निकाल लेना है। ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है फ्रेंड्स, ज़्यादा रोस्ट कीजिएगा तो ये इसका कलर चेंज हो जाएगा, यानी जल भी सकता है। इसीलिए यही कलर परफेक्ट है। इसमें हम शाही जीरा डालेंगे। शाही जीरा हमने हाफ चम्मच लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे सौंफ भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे दो तेज़पत्ता, दालचीनी, दो बड़ी वाली इलायची इसमें ऐड करेंगे घी में। घी में अब ऐड करेंगे जावित्री, और जावित्री देखिए हमने ये टुकड़ों में तोड़ लिया है। इसमें क्या करेंगे, स्टार डालेंगे। स्टार ये गरम मसाला में होता है फ्रेंड्स, और ये बहुत सुगंध और टेस्ट बहुत बढ़िया आता है इससे। यहाँ पे चार मैंने हरी वाली इलायची लिया है, इसको भी इसमें ऐड करेंगे। और सात आठ हमने लवंग लिया है, इसको भी हम घी में ऐड करेंगे। और यहाँ पे ऐड करेंगे हम, ये हमने लिया है गाजर। गाजर को मैंने लंबा लंबा काट लिया है फ्रेंड्स, और गाजर को भी हल्का रोस्ट करना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। इसका कलर नहीं चेंज करना है फ्रेंड्स, केवल घी में इसको रोस्ट करना है। और देखिए हल्का भूनेंगे। भूनने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे चावल, लेकिन थोड़ा भून लें गाजर को, उसके बाद से इसमें हम चावल ऐड करेंगे। यहाँ पे हम अब चावल ऐड करेंगे और चावल में बिल्कुल पानी नहीं रखना चाहिए फ्रेंड्स, सारा पानी मैंने हटा लिया है इसमें का। और इसको दो मिनट तक भूनेंगे यानी चावल को, और गैस का फ्लेम लो रखिएगा और अच्छी तरह से फ्रेंड्स चला लीजिएगा। और देखिए ऐसे चलाना है इसको, और देखिए कितना बढ़िया अभी ही कलर बहुत बढ़िया लग रहा है। और ये गाजर और लुक इसका बढ़ा दिया है।
और देखिए अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, इसमें दो कप हमारा चावल है तो यहाँ पे चार कप हम पानी ऐड करेंगे। यहाँ पे डबल पानी डालना है। अगर आपका चावल एक कप है फ्रेंड्स तो आप दो कप पानी डालिएगा, यानी डबल डालना है कि हमारा चावल यहाँ पे दो कप है फ्रेंड्स तो हम चार कप पानी डाल रहे हैं। ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, पहले भी मैं बता चुकी हूँ आपको। और इसमें हमने चार कप पानी ऐड करेंगे और इसमें हम क्या करेंगे, ये नमक ऐड करेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा और यहाँ पे कलछे से चारों तरफ से चला लीजिए कि नमक चारों तरफ मिल जाए। जब इसमें चावल में उबाल आना शुरू होगा उस स्टेज पे हम डालेंगे ड्राई फ्रूट। जो हमारा ड्राई फ्रूट देखिए उबाल आना शुरू हो गया है, इसमें से थोड़ा सा बचा लेंगे गार्निशिंग के लिए फ्रेंड्स, और सारा ड्राई फ्रूट और डाल देंगे। ये है प्याज। प्याज हमने ब्राउन करके रख लिया था पहले ही। आपका ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो प्याज डाल सकते हैं या नहीं भी डाल सकते हैं। और इसको ढक्कन लगा के इसको हम इसमें कुक करेंगे। मीडियम फ्लेम पे कुक करना है और 20 मिनट से ज़्यादा नहीं करना है फ्रेंड्स, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और देखने से ही देखिए पता चल रहा है कि हमारा घी राइस बन के रेडी हो चुका है। ढक्कन हटाते हैं फ्रेंड्स और घी राइस का इतना बढ़िया सुगंध आया। और ये देखिए हमारा जो राइस है वो कितना बढ़िया, कितना परफेक्ट हुआ है। और यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, फिर ढक्कन लगाएंगे, गैस का फ्लेम बंद करेंगे और चूल्हे पर से उतार के नीचे रखेंगे। आधा घंटा तक इसको हम नॉर्मल होने देंगे। और देखिए ये ढक्कन हटा रहे हैं फ्रेंड्स, ये आधा घंटा हो चुका है, कितना ज़बरदस्त दिख रहा है। और ये देखिए प्लेट में, और देखने में ही पता चल रहा है फ्रेंड्स कि हमारा घी राइस बहुत ज़बरदस्त बना हुआ है। फ्रेंड्स आप सब्जी के साथ भी खा सकते हैं घी राइस, और चने दाल के साथ भी खा सकते हैं। बच्चों को तो ऐसे ही बहुत पसंद है, बच्चे देख के ही बहुत खुश हो जाते हैं कि आज घर में घी राइस बना हुआ है। और देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है। हम यहाँ पे सर्व करेंगे चने दाल से, और chana dal से घी राइस बहुत ज़बरदस्त लगता है फ्रेंड्स। ज़रूर एक बार बनाइएगा और ज़रूर खा के कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि मेरा रेसिपी आपको कैसा लगा। फ्रेंड्स मेरा वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कमेंट बॉक्स में लिख कर भेजना बिल्कुल मत भूलिएगा मेरा रेसिपी आपको कैसा लगा, और Share करना बिल्कुल मत भूलिएगा फ्रेंड के साथ, फैमिली में, रिलेटिव में। और ये देखिए घी राइस का लुक कितना बढ़िया आया हुआ है। और नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे अलग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।